साल 2020 में जब से कोरोना महामारी ने पूरी दुनिया पर हमला बोला है, तब से इस बीमारी से जूझ रहे लोगों के लिए दवाएँ एक सहारा है, जिस वजह से दवा की खपत भी ज़्यादा हो गई है। इन्फेक्शन से बचने के लिए लोग अलग अलग तरह की दवाई खा रहे हैं। लेकिन आपने भी कई बार देखा होगा दोस्तों कि हमारी ज़रूरत के हिसाब से हमें दवाइयाँ नहीं मिल पाती हैं। जैसे कि कभी हमारी बीमारी के हिसाब से डॉक्टर हमें 250mg की दवा देते हैं, लेकिन जब हम दुकान पर जाते हैं तो वहाँ पे 500mg की दवा अवेलेबल होती है। तो ऐसे में दोस्तों आपके माइंड में आता है कि हम उस दवा को आधा तोड़ कर खा लें तो हमारा काम हो जाएगा। लेकिन दोस्तों क्या ये सही है? क्या दवा के साथ ऐसा हम कर सकते हैं? क्या दवा तोड़ने से उसके पावर कम हो जाते हैं? आइए दोस्तों आज के वीडियो में इसी के बारे में जानेंगे। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel facts hunt TV में, जहाँ पे आपको रोज़ाना नए नए फैक्ट्स, नॉलेज, मोटिवेशनल थॉट्स और कोट्स मिलते हैं। जो हमारे नए व्यूवर्स हैं, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और कुछ नया सीखें, कुछ नया जानें, क्योंकि दोस्तों मेरा मोटिव यही है कि अगर मैं कुछ जानता हूँ या कुछ मैं नया सीखता हूँ तो दूसरों तक पहुँचाऊँ और दूसरे दूसरों के साथ शेयर करूँ, क्योंकि दोस्तों ज्ञान बांटने से ही बढ़ता है। दोस्तों जितना हो सके नॉलेज एक दूसरे के साथ शेयर ज़रूर करें। दोस्तों हम बात कर रहे थे कि क्या दवा को आधा तोड़ कर खाने से क्या उसकी पावर कम हो जाती है, क्या दवा के साथ ऐसा कर सकते हैं? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, तो दोस्तों आप भी जब घर के आसपास के क्लिनिक से दवाएं लेते हैं तो डॉक्टर कभी ना कभी आपको आधी दवा दे देता है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक सभी दवाओं को तोड़कर नहीं खाया जा सकता। दोस्तों जिन दवाओं को तोड़कर खाया जा सकता है, आपने देखा होगा कि कई दवाओं के बीच में लाइन खींची होती है, जिसको हम स्कोर TABLET के नाम से जानते हैं। दोस्तों सिर्फ उसी दवा को तोड़कर खाया जा सकता है। केवल ऐसी ही दवा को तोड़कर खाने से उसकी पावर कम नहीं होते हैं। एक्सपर्ट्स और डॉक्टर्स के मुताबिक जो दवाएं तोड़कर नहीं खा जा सकती उनमें लाइन भी नहीं बनी होती है। दोस्तों दरअसल ऐसी दवाओं पर एक लेयर चढ़ी होती है जो टूटने के बाद अपना काम करना बंद कर देती है। मतलब कहने का दोस्तों साफ साफ ये है कि वह बीमारी में दवा पूरी तरह से फ़ायदा नहीं कर सकती। तो मेक श्योर दोस्तों उसी दवा को तोड़ें आप जिस पे लाइन बनी हो, और उस दवा को ना तोड़ें जिस पे लाइन ना बनी हो। और दोस्तों वहीं कैप्सूल में भी दो हिस्से देखने को मिलते हैं, तो आप सोचेंगे उसको भी फिर खा सकते हैं दो हिस्सों में तोड़कर। नहीं दोस्तों, कैप्सूल को भी आप दो हिस्सों में तोड़कर नहीं खा सकते हैं। दोस्तों कैप्सूल भी पूरी तरीके से ही खानी होती है। तो दोस्तों ये थी कुछ दवाओं से जुड़ी जानकारी।
I hope कि आपको समझ आ गया होगा इस टाइप की दवा हमें तोड़ कर खानी है और किस टाइप की दवा हमें नहीं तोड़नी है। तो फिर दोस्तों वीडियो जान कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर कोई कन्फ्यूजन है तो दोस्तों वो भी हमें कमेंट बॉक्स में लिख दें आप। अगर दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो दूसरों तक ज़रूर पहुंचाएं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।